Hello and welcome back to our channel दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे angel one एप्लीकेशन में अमाउंट कैसे ऐड किया जाता है, अमाउंट विड्रॉ कैसे किया जाता है, इसका सारा प्रोसेस हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। इसके अलावा इसके क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है जिसमें आपको मैक्सिमम अमाउंट आप कितना ऐड कर सकते हैं और आप विड्रॉ कितना कर सकते हैं, विड्रॉ करने में आपको कितना टाइम लगता है, ये सारी जानकारी भी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो बने रहेगा इस वीडियो में एंड तक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने angel one by angel broking application को ओपन कर लिया है और इसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस प्रकार से आपको नॉर्मली नज़र आता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें फंड कैसे ऐड किया जाता है। तो फंड ऐड करने के लिए दोस्तों सबसे नीचे नीचे में आपको एक फंड्स का ऑप्शन दिया गया है, तो आपको यहाँ पे सिंपली फंड्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे इस पे आपने क्लिक किया, आपका जो भी इन्वेस्ट करने के लिए, जो भी ट्रेड करने के लिए वैल्यू होगा दोस्तों वो आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। अवेलेबल मार्जिन टू ट्रेड, यानी आप इस अमाउंट को इन्वेस्ट कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, इससे जो भी अवेलेबल होगा वो आपको यहाँ पे शो किया जाता है फंड सेक्शन में। और यदि आप इसमें और कोई बैलेंस ऐड करना चाहते हो तो आपको सबसे नीचे में आप यहाँ पे देख सकते हैं add funds का ऑप्शन दिया गया है। और यदि आप विड्रॉ करना चाहते हो तो आपको विड्रॉ का ऑप्शन दिया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें ऐड कैसे करते हैं अमाउंट। तो ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे जो नीचे में ऐड फंड का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया, अब आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में अमाउंट का ऑप्शन नजर आएगा। तो अमाउंट के सेक्शन में आपको अमाउंट टाइप करना है। जैसे आप वन थाउजेंड रुपये ऐड करना चाहते हो इसमें तो आपको वन थाउजेंड रुपये एंटर करना है। और उसके बाद में दोस्तों आपको करना क्या है, जो भी आपका बैंक अकाउंट इससे लिंक है आपके एप्लीकेशन में, उसी बैंक अकाउंट से आपको पेमेंट करना है। चाहे आप फ़ोनपे से करो, गूगल पे से करो या फिर आप नेट बैंकिंग से करो, किसी भी माध्यम से आप पेमेंट करो, लेकिन आपका बैंक अकाउंट का जो भी माध्यम होना चाहिए दोस्तों वो है जो भी आपका लिंक है उसी बैंक अकाउंट से होना चाहिए। यदि आप फ़ोनपे से कर रहे हो तो फ़ोनपे में भी आपका वो बैंक अकाउंट लिंक होना चाहिए जिसके माध्यम से आप पेमेंट कर रहे हो, जो आपका angel one एप्लीकेशन में लिंक किया गया है। तो यदि आप गूगल पे से भी कर सकते हो, नेट बैंकिंग से भी कर सकते हो और upi के माध्यम से भी आप जो पेमेंट कर सकते हो। दोस्तों यदि आप फ़ोनपे एप्लीकेशन से आप इसमें पेमेंट करते हो तो आप जैसे ही फ़ोनपे के ऑप्शन पे टैप करोगे, आपके फ़ोनपे एप्लीकेशन में इसकी जो रिक्वेस्ट है वो सेंड कर दी गई है और वहाँ से आपको इसको अप्रूव करना है, वहाँ से पे करना है और आपका ऑटोमेटिकली आपका जो भी पेमेंट है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। दोस्तों एक चीज़ आपको यहाँ पे इसमें ध्यान रखना है, यदि आप upi के माध्यम से इसमें आप पेमेंट ऐड करते हैं तो आपका मैक्सिमम लिमिट वन लाख रुपए है और यदि आप नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट इसमें ऐड करते हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं है, जो भी आपका बैंक अलाउ करता है उतना आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये था तरीका दोस्तों बैलेंस ऐड करने का। यदि आप इसमें विड्रॉ करना चाहते हैं तो विड्रॉ का जो ऑप्शन दिया गया है आपको नीचे में विड्रॉ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। विड्रॉ के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको दोस्तों हमेशा ध्यान में रखना होगा, जो भी बैलेंस आप ऐड करते हो वो आप है जो इंस्टेंट विड्रॉ नहीं कर सकते हो। यानी आपने वन थाउजेंड रुपये ऐड किया और ऐड करने के बाद में तुरंत आप उनको विड्रॉ करना चाहते हो तो ऐसा नहीं होता है। इसका रूल्स ये है दोस्तों, जब भी आप विड्रॉ इसमें आप अमाउंट ऐड करते हो उससे आप चौबीस वर्किंग हॉर्स के बाद में आप है जो इसका अमाउंट है वो वापस विड्रॉ कर सकते हो। यानी आप जब भी कोई भी शेयर सेल करते हो उसके बाद में आपको यहाँ पे चौबीस से अड़तालीस घंटे के बाद में आपको withdrawal के लिए अवेलेबल होता है। जैसे हमने कल ऐड किया था वन थाउजेंड रुपये, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं withdrawal बैलेंस जो नीचे में लिखा हुआ है, आपका जो भी इसके सामने जो भी बैलेंस होगा withdrawal बैलेंस के सामने वो आपको यहाँ पे withdrawal के लिए अवेलेबल होगा। तो हमारे पे, हमारे पास में आप यहाँ पे देख सकते हैं एक हज़ार पैंतीस रुपये अभी withdrawal के लिए अवेलेबल है। यदि हम इसको विड्रॉ करना चाहते हैं तो आपको जो इंटर अमाउंट का जो ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे एंटर करना है। इससे पहले दोस्तों आपको एक नीचे में ट्रांजैक्शन हिस्ट्री का ऑप्शन दिया गया है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे, और आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपने जो भी withdrawal के लिए रिक्वेस्ट लगाई है वो आपको यहाँ पे withdrawal funds पे आपको यहाँ पे शो कर दी जाएगी। और यदि आपने फंड ऐड किया है इसमें तो वह आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। जैसे हमने ऐड फंड के ऑप्शन पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने पैसा ऐड किया था कल, वो आपको यहाँ पे शो कर रहा है। और जो भी हमने अभी हज़ार रुपये एंटर किए थे वो अभी फेल्यूर शो कर रहा है, यानी हमारा ट्रांजेक्शन है वो फेल्ड हुआ था, हमने ऐड नहीं किया था, एक आपको डेमो दिखाया था। तो यदि आप विड्रॉ करोगे तो आपको यहाँ पे शो करेगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों इसको विड्रॉ करेंगे। जैसे हमने विड्रॉ किया वन थाउजेंड रुपये विड्रॉ, अब आपको यहाँ पे जो भी आपका बैंक अकाउंट लिंक है इसमें उसमें क्रेडिट होएगा चौबीस से अड़तालीस घंटे में। तो आपका जो भी टाइमिंग है वो आपको यहाँ पे नीचे में शो कर रहा है to be credited by seven P M, यानी आपको जैसे आपका जो भी आज वर्किंग डे है तो चौबीस घंटे में आपको यहाँ पे रिसीव हो जाता है। तो हमारा बैलेंस है वो आज ही हमारे बैंक अकाउंट में रिसीव हो जाएगा यदि आप दिन में जल्दी करते हो तो। तो आपको यहाँ पे नीचे में जो विड्रॉ फंड का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया आपका जो भी अमाउंट है वो रिक्वेस्ट सेंड कर दी गई है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं विड्रॉ फंड में हमारी जो रिक्वेस्ट है वो सेंड कर दी गई है। यदि हम इस पर टैप करते हैं, जैसे हमने इस पर टैप किया तो यहाँ से आप नीचे कैंसिल का ऑप्शन भी देख सकते हैं। तो हम यहाँ से इसे कैंसिल भी कर सकते हैं यदि हम इसको कैंसिल करना चाहते हैं, हम विड्रॉ नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कैंसिल भी कर सकते हैं। और आपका जो भी विड्रॉ लेवल बैलेंस है उसको आप विड्रॉ कर सकते हैं और आपको चौबीस से अड़तालीस घंटे में आपका जो भी अमाउंट है वो विड्रॉ हो जाएगा। और दोस्तों यदि आप कोई भी शेयर सेल करते हैं तो सेल करने के बाद में आपको चौबीस से अड़तालीस घंटे के बाद में ही आपको विड्रॉ करने के लिए अवेलेबल होगा। जो भी बैलेंस आप विड्रॉ करना चाहोगे, जैसे आपने फाइव थाउजेंड रुपये के शेयर आपने खरीदे थे और उनको सेल किया है तो फाइव थाउजेंड रुपये सेल करने के तुरंत बाद आप विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। आपका withdrawal बैलेंस है वो चौबीस से अड़तालीस घंटे में शो करेगा। आपका अवेलेबल मार्जिन टू ट्रेड, यानी आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए तुरंत शो कर देगा, लेकिन withdrawal के लिए आपको शो नहीं करेगा। ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है। सो, इस तरह से आप angel broking एप्लीकेशन में अमाउंट ऐड कर सकते हैं, अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप angel broking एप्लीकेशन से संबंधित और भी वीडियोस देखना चाहते हैं जिसमें अकाउंट ओपन कैसे करना है, इसका कंप्लीट डेमो ट्यूटोरियल हमारे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगा। हमारे चैनल पे आपको angel broking से संबंधित प्लेलिस्ट बनाई गई है angel broking नेम से, जिसका आपको लिंक आई बटन में मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट को चेक करके और आप angel broking से संबंधित काफ़ी सारे वीडियोज है वो चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपने अभी तक angel broking में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो अकाउंट ओपनिंग लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप आसानी से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग का कोई भी चार्जेस नहीं है। सो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए सीखते रहो, कमाते रहो और खुश रहो।